जल इंसाफ देने और डॉक्टर्स की सुरक्षा की मांग कर रहे हैं रिपोर्ट देखे पोलकाता में हैवानियत का पुढ़ी इंसानियत रेव के बाद मडर शेह शेह डॉक्रों की हरता रेजिरेंट्स डॉक्टर्स ने किया कारे बहिशकार या क्रोश ये नारे बासी ये गुस्सा बंगाल की डॉक्टर बिठिया के इंसाफ के लिए तरदेश के कई Medical College के Residence Doctors, Medical Students जलक से लेकर कारभाहिशकार तक की लड़ाई लड़ रहे हैं सूबे के सबसे बड़े SMS Medical College के Residence Doctors हर्ताल पर चले गए हैं Residence Doctors ने SMS Medical College के बाहर प्रदशन किया और नया एकिमांगी जैपुर Association of Residence Doctors के अधर्श डॉक्टर मनोह सियोल ने कहा कि प्रेणी डॉक्टर के साथ हुए बरबरता मामले में आरोपी के गिलाव सक्थ सक्थ कारवाई हो तो रास्ता को सब्सक्रा ट्रॉमा सेंटर उसके आप डीडियार जाके देखना अगर आप वक्त मिलें तो यहां से 500 मिट्र दोरी पे आप वाद आईए और देखिए उसके डीडियार का वोस्टर मी कुंडी टूटर की तो कि एक साथ ही तूटी लिए मैं देखा है उसके अंदर कोई भी भूमेंट जाके कैसे उसके दोरी तूट करेंगे दिडियार है, मैंनों फिमेली यह एक कॉमन डीडियार है तो अधर अजमे संभाग के सबसे बड़े जेलन मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के नजिरें डॉक्टर्स ने भी कारवाहिशकार करते हुए इस मामले में CBI जातकी मांगी सक्त कारवाइद नहीं होने तक कारवाहिशकार जारी रखने की चेतावनी ने डाली डॉक्टर के विरोध और कारवाहिशकार की तस्वीने कोटा से भी सामने आई है रेजिडेंस डॉक्टर्स ने MBS अस्पताल में नारेबाजी कर आख्रोश जाहिर किया कोटा के MBS अस्पताल, New Medical College अस्पताल, Super Specialty JK Lone अस्पताल के करीब 600 रेजिडेंस डॉक्टर्स कारवाहिशकार पर है कारवाहिशकार के चरते संभाग के सब से बड़े MBS सहिर, चारों बड़े अस्पिटल की स्वास्थ विवस्ता चरवराने लगी है डॉक्टर्स की बांग है कि डॉक्टर्स की सुरक्षा को लेकर नया नियम जल दागू किया जाना चाहिए जो प्रोटर्स्ट हमारा चल रहा है, जो मैनकी निर्मम हत्या की गई है मैडिकल कोलेज में कोलकता में एक रेजिडेंट्स हाती का साथ दूस दरकटना होई है, उसकी हत्या कर दी गई है उसके परिवार के जो बीतर ही है हम उसके परिवार के साथ खड़े हैं